कि येस फ्रेंड्स देखिए हमारा अगला टॉपिक है कलेंडर ये भी रेजनिक का एक पार्ट है और कलेंडर से रिलेटेड क्यूश्चिन अकसर हर एक एक कंप्युटिटिव एक्जाम में एक दो क्यूश्चिन के लेवन्ट जरूर आते हैं क्यूश्चिन कैसे बनता है कि ज एक बहुत ही easy और बहुत ही best method बताने जा रहा हूँ यहाँ पे तो देखिए आपको करना क्या है जैसे कि यह months है January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November और December तो यह साल के सारे 12 के 12 महिने महिने या लिख दिये हैं अब इनके आपको code याद रखने है इन months के code याद रखने है January का code है 0, February का 3, March का 3, April का 6, May का 1, June का 4, July का 6, August का 2, September का 5, October का 0, November का 3 और December का 5 अब आप इनको याद कैसे रखोगे आप तीन-तीन के जोड़े बना लेजी इसके 033, 614, 625 और 035 तो easily लेकिन आप इसको कैसे learn कर पाऊँगे देखो पहले याद कर लो 033, 033 और last वाला याद कर लो 035, means क्या है अपने पास 033, 035, 033 और उससे 2 ज्यादा, 035, बीच में क्या है 614, 614, 614 और 625, means 6 adjectives, 1 से एक ज्यादा 2, 4 से एक ज्यादा 5 तो इस type से हम इसको याद कर सकते हैं 033, 035, 614, 625 तो ये code हमें easily याद हो जाएंगे इन code को आप 3-4 दिन तक याद करेंगे तो वैसे भी फिर आप उमर पर इनको बूर लेंगे नहीं, ये code हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाएंगे इसी तरह से century, जो सदी होती है ना सदी, तो मैंने जो यहाँ से start किये, वो 1600, 1700, 1800, 1900, 1200, 21, 2200, 2300 आप चाहे तो इसका पिछे का भी लिख सकते हो ऐसे ही, जैसे यहाँ पर 1600, 1500, 1400, 1300, 1200, इस टाइप से हम लिख सकते हैं यहाँ पर, लेकिन जब mostly जो क्यूशन आता है वो इन में से ही लाई करजाता है, इसलिए मैंने यहीं लिखा है, आप इसमें 2300, 2400, 2500 फिर ही आगे ऐसे सदिया और century जैसे लिखी जाएंगी, तो इनके codes क्या है, जो 1600 और 1200 इनका है code 6, 1700, 2100, यहाँ पर code 4, 1800, 2200 का code 2, और 1923 जो भी इस row में आएंगे, उनका code क्या है, 0, तो यह 6420, अब यह हमें code याद बिलने है, अब देखो procedure क्या है, method क्या है, निकालना कैसे है, आपको कोई न कोई date given होगी, पहले तो यहाँ पर date होगी, तारीख, उसके बाद में month होगा, और उसके बाद में year होगा, तो आपको क्या याद, क्या देखना इसमें, date as it is, date जैसी है, वैसी की वैसी लिख देंगे हम, means तारीख वैसी की वैसी लिख देंगे सबसे पहले, मैं आपको ना given होगा ना जो भी month given होगा उसका code add किया जाएगा plus code of century उसके बाद में जो सदी लिखी होगी मानलो 16 है 17 है 18 है 19 है 20 है 21 22 23 and so on इस टाइप से जो भी कोई century है उस century का code लिख देंगे हम यहाँ पे और last में लिखेंगे year मिन्स साल कौन सी है जैसे 1600 है तो यह 00 आ जाएगा 1601 है तो 01 आ जाएगा 1620 है तो 20 आ जाएगा और लेकिन year को हमें कैसे लिखना है 4 से divide करके और year divided by 4 year में 4 का भाग देने के बाद में जो question बचेगा means भागफल बचेगा वो लिखेंगे हम भागफल लिखेंगे यह ध्यान देने लाइक बात है कि साल में 4 का भाग दे के जो भागफल बचेगा वो यहाँ पे लिखा जाएगा और उन सब को add कर देंगे तो उनको add करने के बाद में second step क्या है total sum divided by 7 जो addition यहाँ पे आएगा जो यहाँ पे total sum आजाएगा उसको हम किस से divide करेंगे 7 से divide करेंगे 0, 1, 2, 3, 4, 5 and 6 क्यों 7 तो कभी भी remainder मिलेगा नहीं 7 अगर remainder हो जाएगा तो हम further one time उसको divide करेंगे तो यह हमारे पास remainder बचेंगे तो अगर हमारे पास remainder 1 बचा तो it means वो दिन होगा Monday कौन सटे होगा वो Monday अगर 2 हुआ तो Tuesday, 3 हुआ तो Wednesday, 4 Thursday, 5 Friday, 6 Saturday और 0 हुआ तो Sunday means अगर हमारे पास जो वो 6 फल बचेगा सिर्फ हम 6 फल दखेंगे उसमें तो 6 फल एक बचेगा तो सोंवार, 2, मंगलवार, 3, बुदवार, 4, ब्रिस्पतिवार, सुक्रवार, सन्निवार और रविवार इस परकार से बचेंगे लेकिन एक बात इसमें ध्यान देने लाइक ह अगर लीप वर्ष दिया हुआ हो, इयर जो है, इयर जो लास्ट में यहां लिखेंगे हम, वो इयर अगर लीप इयर दी हुई हो, और किसी भी इयर का लीप इयर कैसे पता लगता है कि यह लीप इयर हैग नहीं है, तो उसको हम 4 से डिवाइड करके देखते हैं, अगर किसी इयर को 4 से डिवाइड करेंगे, और वो डिविजन पूरा-पूरा कंप्लीटली चला गया, मिन्स रिमेंडर 0 बचा, इट मिन्स वो कैसी इयर है, लीप इयर है, तो लीप इयर चेक करने का क्या प्रोसिजर है, किसी भी इयर को हम 4 से डिवाइड करेंगे, तो अगर लीप इ है कि leap year आ जाए लीप year कैसे चेक करेंगे चार्ट से डिवाइड करके और leap year हो plus month हो January February का तो जो हमारा answer आएगा तो जो इसमें day आएगा उससे पहले वाला दिन हमारा answer होगा अब इससे relevant हम एक दो question solve करते हैं जिससे कि यह और ज़्यादा clear हो जाए देखिए अब हम एक उधार लेते हैं कोई भी example लेते हैं मान लीजिए हमें पता करना है 15th August 1947 15 August 1947 को day कौन सा था दिन कौन सा था यह अपने को पता करना है कौन सा वार था यह अपने को find out करना है इसमें कि कौन सा day था तो 15 August 1945 तो देखिए जो procedure लिखवा है था वो procedure मैंने क्या बताया था पहले तारिक एजटी जा जाएगी date जो है वो योगी यो लिख लेंगे अब हमें जो code लिखना है वो सिर्फ इन दो बातों का लिखना होता है एक तो month और एक century यानि महिने का और सदी का कौन सा महिना है कौन सी सदी है उनके हमें क्या करने है code लिखने है तो यहाँ पर देखिए month महिना कौन सा है अगस्त तो अगस्त का code यहां से क्या आ गया तो फिर देखिए 19th century कौन सी है 19 तो 19 एन एडियरा तो इसका code कितना है जीरो तो यहां पर जीरो आ जाएगा यह 47 year लिख दो आप यहां पर और year के बाद में मैंने बताया था आपको year लिखने के बाद में year में 4 का divide भी करेंगे तो 47 divided by 4 जब इसमें 4 का भाग देंगे 4 से जब इसको divide करेंगे 4 बन जा 4 तो 4 बन जा 4 तो यहां remainder से अपने को कोई लेना देना नहीं है अपने को चाहिए सिर्फ यहां पर क्योशेंट जो भी भागफल है वो इसमें add करेंगे तो इसमें भागफल add करने के बाद में इन सब को add कर लेंगे तो 5 प्लस 2 7 14 और 115 5 1 तो 1 प्लस 1 2 3 4 5 6 7 तो 75 यहां पर जो अपना total sum आ गया वो sum अपने को मिलता है 75 तो जो sum मिला 75 इसको किस से divide करना है last में 7 से divide करना है और 7 से divide करने के बाद में जो remainder बचेगा वो हम check करेंगे तो 7 बंजर 7 5 तो अब यह दिपा के फर्दर divide नहीं हो रहा तो remainder यहां से क्या आ गया 5 तो अब मैंने आपको बताया था जब remainder 5 आ जाए और आप यह चेक कर लो कि year leap year नहीं होना चाहिए तो 47 में 4 का पूरा पूरा divide नहीं जाएगा it means यह leap year नहीं है तो 5 तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday तो 5 5 को कौन 5 आने पर क्या मिले आपने को Friday तो 15 अगस्त 1947 वाले दिन कौन सा दिन था Friday था एक बार फिर से आप इसको चेक कर लो सबसे पहले date as it is 15 फिर उसके बाद में अगस्त का code 2 फिर उसके बाद में 19th century का code वहां से 0 फिर year as it is और year में divide किया 4 का 4 का divide करके सिर्फ लिखेंगे 11 इन सबको एड किया हमें मिला 75 तो 75 में किसका डिवाइड करेंगे 7 का 7 से डिवाइड करने पर रिमेंडर क्या बचा 5 तो 5 हम चेक करेंगे अगर 1 बसता तो Monday फिर 2 तो Tuesday, 3 तो Thursday, Friday, Saturday, Sunday और so on तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday इस टाइब से चलेगा तो 5 को कौन सा आ गया Friday तो उस दिन कौन सा डे था Friday एक अग्जामपल चलिए हम और ले लेते हैं इसमें चलिए जो second example लिया है वो हम find out करते हैं कि 26th of January 2016 को कौन सा डे है मिन्च हम पता करेंगे 26th January 2016 को कौन सा डे था तो यह अपने को पता करना है तो सबसे पहले प्रोस्जिर क्या है डेट एज़ट इज़ट जैनवरी मन्त कौन सा है जैनवरी तो जैनवरी का कौट लिग लिजे यहां से फिर से जीरो सेंचुरी सेंचुरी कौन सी है ट्वेंटी हेंडरेट के निचे क्या जाएगा 6 फिर आपको यह लिख देना है 16 16 को 4 से डिवाइड करेंगे तो 4, 4 जा 16 देखें यहां पर completely divided हो गया है याद रखें वैसे तो यहां पर completely divided होने के बाद में यह बात आप आप वो याद रखने है कि last में जो answer आएगा दिन उससे पहले वाला लेना है means उससे previous वाला day answer आएगा अपना तो यहां पर question कितना आया 4 तो इन सब को add कर लो 7 जा 49 कितना remainder बच गया 3 अपकी बार अपने को remainder चेक करना होता है यहां पर remainder कितना है 3 तो 3 के according day तो होगा Monday Tuesday Wednesday लेकिन यह leap year है 16 पूरा पूरा 4 से complete divide कर रहा है तो इसलिए अपने को पहले वाला लेना है means 3 minus 1 करना है तो 3 minus 1 करने पर आया 2 और 2 number पर कौन सा day आएगा Tuesday तो यह हो गया हमारा answer तो इस time से हमें पता लगा कि 26th January 2016 को कौन से day था Tuesday तो friends अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको please like share और subscribe करना ना बूले थैंक्यू